हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube चैनल Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग कक्षा आठ की Hindi पुस्तक VASANT 3 का चैप्टर नंबर 14 AKBARI LOTA का NCERT में जो भी prashn Uttar हैं उसको सॉल्व करने जा रहे हैं। तो अगर आपने पिछले किसी वीडियो को मिस किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध मिलेगा, उसे क्लिक करके आप पिछले किसी वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ मेरे चैनल पर आपको कक्षा एक से कक्षा दस तक के Hindi विषय के सभी पाठ के vyakhya और prashn Uttar के वीडियो उपलब्ध मिलेंगे। तो आइए इस पाठ AKBARI LOTA के prashn Uttar को सॉल्व करते हैं। पहला जो प्रश्न है वो है, लाला ने लोटा ले लिया, बोला कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे। लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया। आपके विचार से वे चुप क्यों रहें, अपने विचार लिखिए। तो उत्तर में आपको अपने विचार लिखने कि उन्होंने चुपचाप वो लोटा क्यों ले लिया, जबकि वो लोटा उनको पसंद नहीं था। लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, ऐसा आप उत्तर में लिखेंगे। फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया क्योंकि वे अपने पत्नी का अदब मानते थे। तो पत्नी का अदब मानने के कारण वो ऐसा किए। दूसरा, वे पत्नी के तेज तर्रार स्वभाव से भी अवगत थे, तो यानी उनकी पत्नी जो थी काफ़ी तेज तर्रार स्वभाव की थी। उन्होंने सोचा कि अभी तो लोटा में पानी मिला है, यदि चाचू करूं तो कहीं बाल्टी में भोजन ना करना पड़े, यानी कि उनकी पत्नी पता नहीं कैसा जवाब दे, उससे वो डरती थी, डरते थे। दूसरा प्रश्न है, झा-, लाला झाऊलाल जी, लाला झाऊलाल जी ने फौरन दो और दो जोड़ कर स्थिति को समझ लिया। आपके विचार से लाला झाऊलाल ने कौन-कौन सी बातें समझ ली होगी? तो ये क्या है, ये पाठ का एक पंक्ति है, तो इसका अर्थ क्या है ये आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसा वो क्या सोचे होंगे लाला जी। दो और दो जोड़ कर स्थिति को समझना अर्थात परिस्थिति को भांप जाना होता है। लोटा गिरने पर गली में मचे शोर को सुनकर आंगन में भीड़ एकत्र हो गई होगी। एक अंग्रेज को भींगे हुए तथा पैर सहलाते हुए देखकर लाला समझ गए कि स्थिति गंभीर है। तो स्थिति गंभीर को समझ लिए थे वो, यानी कि दो और दो वो समझ गए थे। और लोटा अंग्रेज को लगा है ये भी वो समझ रहे थे, तो स्थिति भयंकर हो सकती है। इस समय उनका चुप रहना ही ठीक है, ऐसा वो मन मन में सोचे, क्योंकि वो स्थिति को भांप गए थे कि स्थिति कितनी गंभीर है। अगला प्रश्न है, अंग्रेज के सामने बिलवासी जी ने झाऊलाल को पहचानने तक से क्यों इनकार किया था? आपके विचार से बिलवासी जी ऐसा अजीब व्यवहार क्यों कर रहे थे, स्पष्ट कीजिए। तो ऐसा क्यों वो किए थे, इसको आपको स्पष्ट करना है। उत्तर में आप लिखेंगे, अंग्रेज के सामने बिलवासी जी ने झाऊलाल को पहचानने से इनकार कर दिया क्योंकि अंग्रेज का क्रोध शांत हो जाए, तो अंग्रेज के क्रोध को शांत करने के लिए वो ऐसा पहले किए। और अंग्रेज को जरा भी संदेश, संदेह ना हो कि वो लाला झाऊलाल का आदमी है। क्यों? क्योंकि वो अंग्रेज को मूर्ख बना करके अपने दोस्त के लिए पैसा इकट्ठा करना चाहते थे तथा वह अपनी योजना पूरी करना चाहते थे जिससे पैसे की व्यवस्था हो सके। किसके लिए? अपने दोस्त के लिए वो ऐसा करना चाहते थे। अगला प्रश्न है बच्चों, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था? लिखिए। तो पंडित बिलवासी जी कहाँ से पैसे लाए थे, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। उत्तर में आप लिखेंगे, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपने ही घर से अपनी पत्नी के संदूक से चोरी कर किया था। तो हालांकि ये गलत काम उन्होंने किया था, पर उन्होंने कहानी में ऐसा ही किया था। अगला प्रश्न है, हमें आंसर बच्चों हमेशा अपने जो कहानी हम पढ़ें उसी अनुसार से देना होता है, हमें अपने तरफ से कुछ भी उसमें आंसर में जोड़ना नहीं होता है, जब तक कि आपके अनुमान यानी कि इमेजिनेशन पर बेस्ड कोई क्वेश्चन ना हो। अगला प्रश्न है, आपके विचार से अंग्रेज ने यह पुराना लोटा क्यों खरीदा खरीद लिया? आपस में चर्चा करके वास्तविक कारण की खोज कीजिए और लिखिए। तो ऐसा अंग्रेज ने क्यों किया, इतना टूटा फूटा लोटा वो क्यों खरीद लिया था? आप उत्तर में लिखेंगे, अंग्रेज को पुरानी ऐतिहासिक चीज़ें इकट्ठे करने का शौक था। ऐसा इसलिए कह सकते हैं क्योंकि पूरा दुकान से पुरानी पीतल की मूर्तियां खरीद रहा था। जब लोटा उसके ऊपर गिरा था उस समय भी वो सड़क पर खड़ा होकर के पुरानी पीतल की चीज़ें दुकान से खरीद रहे थे, तो इसलिए इसका मतलब अंग्रेज को पुरानी चीज़ें इकट्ठा करना और ख़रीदने का शौक था। अंग्रेज ने बिलवासी के कहने पर लोटा AKBARI LOTA समझकर पाँच सौ रुपये में खरीदा। अगला प्रश्न है बच्चों, इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिएगा, मैं ना मैं नहीं बताऊंगा। बिलवासी जी ने यह बात किससे कही और क्यों कही, लिखिए। तो ये भी एक पंक्ति है जो कि पाठ से लिया गया है। तो बच्चों आप क्या बोलेंगे इसका आंसर? बिलवासी जी ने यह बात लाला झाऊलाल से कही क्योंकि बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपने ही घर से अपनी पत्नी के संदूक से चोरी करके किया था। इस रहस्य को झाऊलाल के सामने नहीं खोलना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इस तरह का उत्तर दिया था। अगला प्रश्न है प्रश्न सात, उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। समस्या झाऊलाल की थी, ठीक है, लाला झाऊलाल की समस्या थी, और नींद बिलवासी जी की उड़ गई उड़ी तो क्यों, लिखिए। ये आपको उत्तर में लिखना है कि ऐसा क्यों हुआ था। उत्तर में आप देंगे, झाऊलाल के लिए बिलवासी जी ने अपनी पत्नी के संदूक से पैसे चोरी किए थे। अब वे अपनी पत्नी के सोने की प्रतीक्षा में थे ताकि वह पैसे चुपचाप संदूक में रख दें, इसलिए समस्या झाऊलाल की थी और नींद बिलवासी जी की उड़ी हुई थी। अगला प्रश्न है बच्चों, प्रश्न आठ, लेकिन मुझे इस ज़िंदगी में चाहिए, अजय इसी सप्ताह में ले लेना। सप्ताह से आपका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से? झाऊलाल और उनकी पत्नी के बीच की इस बातचीत से आपको क्या पता चलता है, लिखिए। तो ये जो कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं पाठ से, इससे आपको झाऊलाल के बारे में क्या पता चलता है? उत्तर में आप लिखेंगे, झाऊलाल और उनकी पत्नी के बीच इस बातचीत से निम्नलिखित बातें बातें उजागर होती हैं, यानी पता चलता है। उजागर होना मीन्स पता चलना। तो पहला क्या बात पता चलता है? झाऊलाल की पत्नी को अपने पत्नी अपने पति झाऊलाल के वादे पर भरोसा नहीं था, यानी कि वो कोई काम भरोसा देने के बाद भी नहीं करते थे। दूसरा, उनकी पत्नी ने पहले भी कुछ मांगा होगा परंतु उन्होंने हाँ करने के बाद भी लाकर नहीं दिया होगा, यानी कि विश्वास खो दिए होंगे। तीसरा, झाऊलाल कंजूस प्रकृति के हैं, तो इस कारण से भी वो विश्वास नहीं कर पा रही है। अगला प्रश्न है, क्या होता यदि अंग्रेज लौटा लोटा ना खरीदता? तो अगर अंग्रेज वो उस लोटा को नहीं खरीदता तो उस दिन क्या होता? उत्तर आपको पूछा जा रहा है। यदि अंग्रेज लोटा नहीं खरीदता, बिलवासी जी को अपनी पत्नी से चुराए हुए रुपये लाला झाऊलाल को देने पड़ते, अन्यथा लाला झाऊला झाऊलाल अपनी पत्नी को पैसे नहीं दे पाते और अपनी पत्नी के सामने बेइज्जत होते। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है बच्चों, क्या होता यदि यदि अंग्रेज पुलिस को बुला लेता, तब ऐसे में क्या होता आपसे पूछा जा रहा है उत्तर के रूप में। यदि अंग्रेज पुलिस को बुला लेता तो संभवतः लाला झाऊलाल को गिरफ्तार कर लिया जाता या उन्हें जुर्माना देना पड़ता, जैसा कि उस समय अंग्रेज किया करते थे, तो ऐसा ही कुछ होता। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, क्या होता यदि जब बिलवासी अपनी पत्नी के गले से चाबी निकाल रहे थे तभी उनकी पत्नी जाग जाती? तो जैसा कहानी में दिखाया गया कि वो अपनी पत्नी के गले से चाबी निकालते हैं संदूक की, तो उस समय अगर उसकी पत्नी जाग जाती तो क्या होता? गले से चाबी निकालते समय यदि बिलवासी जी की पत्नी जागी जाग जाती तो चोरी जैसा घिनौना काम करने पर उन्हें अपनी पत्नी के समक्ष शर्मिंदा होना पड़ता, क्योंकि वो अपने मित्र की मदद कर रहे थे, ये तो अच्छी बात है, पर अपनी पत्नी के संदूक से पैसे चुरा रहे थे, ये बहुत ही गलत बात था। बिलवासी जी ने जिस तरीके से रुपयों का प्रबंध किया वह सही था या गलत? तो ये आपके विवेक से आपसे पूछा जा रहा है। उत्तर में आप देखेंगे बच्चों, बिलवासी जी ने जिस तरीके से रुपये का प्रबंध किया वह गलत था, वो बिल्कुल भी सही नहीं था। अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए किसी को उल्लू नहीं बनाना चाहिए। तो बिलवासी जी को क्या करना चाहिए था? अपनी पत्नी की सहमति के साथ ही वो पैसे लेकर जाना चाहिए था, चुराना बिल्कुल ही गलत काम किया था उन्होंने। तो इस तरह से उम्मीद है बच्चों आपको ये पाठ पसंद आया, ये वीडियो पसंद आएगा तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा नया वीडियो आने पर आपको इसका नोटिफिकेशन मिल सके। बहुत जल्दी ही मैं साइंस के वीडियो लेकर आने वाली हूँ। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।